Hello class eight, welcome to our channel RisingClasses. अगर आपको हमारी बनाई गई वीडियो पसंद आए तो इस चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। तो आज हम स्टडी करेंगे हनी ड्यू बुक का चैप्टर टू जिसका नाम है द सुनामी। चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर की स्टोरी को समझना और हिंदी में समरी को समझते हैं। तो जो करेक्टर्स क्या चाहता है, सबसे पहले हमारे सामने आता है संजीव का। देखिए संजीव क्या थे, संजीव एक पुलिस ऑफिसर थे, सिविल सर्विस सर्वेंट थे और वो का एज अ पुलिस वर्कर काम करते थे कटाचली आइसलैंड ऑफ निकोबार आइसलैंड, ठीक है, निकोबार आइसलैंड है, वहाँ पे ये वर्किंग थे एज अ पुलिस मैन। और ये एक बहुत ही ब्रेव पुलिस मैन थे क्योंकि इन्होंने क्या किया था, देखिए जब सुनामी आई थी ना तो इन्होंने अपने यहाँ रेस्क्यू किया था, मतलब कि अपनी आप को बचाया, अपनी फैमिली को बचाया और अपनी डॉटर को भी बचाया। साथ में इन्होंने एक काम किया था, जो इनकी जो आसपास रहने वाले लोग थे, जैसे कि इनके होटल की, होटल में जो एक वर्कर था उसकी जो वाइफ थी जॉन्स, उसकी वाइफ जो थी उसको हेल्प करने जाते हुए, उसको जब बचाने जाते हैं तो ये क्या करते, खुद भी ही sacrifice his life for wife of the guest house. जो गेस्ट हाउस में जो गेस्ट हाउस के जो, जो रहने आए थे उसमें जो वाइफ थी ना उसको बचाने के लिए अपने लाइफ को ये सेक्रीफाइस कर देते हैं। ये खुद भी डूब जाते हैं और लेकिन उनकी जो वाइफ होती है उसको बचा लेते हैं। तो ये इस तरह के ब्रेव पर्सन थे कि अपनी लाइफ को इन्होंने क्या दाव पे लगा दिया दूसरों की जान बचाने के लिए। उसके बाद से देखिए टिली स्मिथ। टिली स्मिथ क्या होती है, बॉर्न होत-, उनका जन्म होता है 1994 में, उन्नीस सौ चौरानवे में, इन इंग्लिश वुमन। ये एक इंग्लैंड इंग्लिश वुमन थी जिनकी एज सिर्फ 10 साल थी। ये रही वो लेडी जिन्होंने बचाया था, जिस गर्ल ने। Was a create a saving nearly of hundred foreign tourist. इन्होंने कम से कम कई सारे विदेशी सैलानियों को बचाया था, कम 100 सैलानियों को, ठीक है। मैकेको बीच, देखिए मैखाओ एक बीच होती है थाईलैंड के अंदर, ठीक है, मैखाओ एक बीच थी थाईलैंड के अंदर। By warning of the batch, इन्होंने बताया दिया था। जानते हो क्या हुआ था कि जो ये थी ना, ये इन्होंने ज्योग्राफी में एक स्टडी करी थी, यहाँ पे ये घूमने आई थी बेसिकली थाईलैंड के आइसलैंड के यहाँ पर। लेकिन इन्होंने एक बुक पढ़ी, बुक, सॉरी एक वीडियो देखी थी इन्होंने, उसके अंदर देखा था कि किस तरीके से सुनामी को हम पहचान सकते हैं आने से पहले। तो उन्होंने उन लक्षणों को देखा कि सुनामी आने वाली है और लोगों को वार्न किया कि हट जाओ यहाँ से, हट जाओ, जिसके कारण इन्होंने काफ़ी लोगों को वो जो तट था और जो मतलब एरिया था, कोस्टल एरिया था, वहाँ से आइसलैंड के आसपास के लोगों को खाली कराया, उस जगह को हटा हटवा दिया, ठीक है। Tsunami is caused by the 2004 Indian Ocean earthquake. ये 2004 में इंडियन ओशन में अर्थक्वेक आने की वजह से सुनामी भी आई थी। तो ये दो करैक्टर्स कहते हैं। इसमें वैसे भी बहुत सारे पार्ट्स हैं, तो उन पार्ट्स को हम डिस्कस करते जाते हैं। बेसिकली देखिए ये जो चैप्टर है वो किस पे बेस्ड है, the this is the part give us the some important and inspiring incidents. ये वो स्टोरीज़ हैं इसके अंदर जो हमें एक कुछ महत्वपूर्ण जानकारी और इंस्पायर भी करती हैं कि अगर आपके सामने कोई प्राकृतिक आपदा आ जाती है तो आप किस तरीके से हेल्प करते हो, लोग किस तरह से रिएक्शन करेंगे, लोगों को किस तरह से रिस्क्यू कर सकते हो आप, ठीक है। This occurred when the tsunami hit some part of India. ये कब की कहानी है, जब सुनामी ने कुछ पार्ट को, कुछ हिस्से को इंडिया के हिट किया था। The story of Andaman Andaman and Nicobar island. Island क्या था, जो कि एक टापू था बेसिकली, वो क्या था, पानी से घिरा हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पे सुनामी आ सकती है, उसके चांसेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। अब देखिए एक पहली स्टोरी जो हम पढ़ते हैं वो थे इग्निशियस। देखिए इग्निशियस क्या होते हैं, इग्निशियस एक, एक फैमिली होती है बेसिकली, उसमें जो पीपल होता है उनका नाम ही इग्निशियस है, ठीक है, उनकी स्टोरी है। तो इग्निशियस सुबह, इग्निशियस को सुबह सुबह उनकी वाइफ छः बजे उन्हें जगा देती है, क्यों? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है इग्निशियस की वाइफ को कि उन्होंने सेंस किया कि अर्थक्वेक आ रहा है, ठीक है, भूकंप आने की संभावना या भूकंप को उन्होंने फील करती है इग्निशियस की वाइफ, और वो कहती है उन, फिर इग्निशियस क्या करते हैं, टेलीविज़न को ग्राउंड पर रख देते हैं, ज़मीन पर टीवी वगैरह को रख देते हैं, ठीक है, save it from the quake, और कोशिश करते हैं अर्थक्वेक से बचाने के सामान को घर के, ठीक है, तो इसलिए वो उसको ज़मीन पे रख देते हैं। उसके बाद से क्या होता है, then the all member of the family rushed out, और सारे फैमिली मेम्बर क्या करते हैं, बाहर जाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, रस्ट आउट होता है। When the tremor the tremors stopped they saw the sea rising. अब जैसे जैसे क्या हुआ, अर्थक्वेक जैसे शांत होता है तो उन्हें क्या दिखता है कि जो सी है, ठीक है, वो कहता है राइजिंग कर रहा है, राइज कर रहा है, ठीक है, उभर रहा है, वहाँ सी का जो लेवल है वहाँ पे बहुत ज़्यादा ज़्यादा वो आ रही है, एक तरह से आप कह सकते हो कि वेव्स आ रही हैं, ठीक है। दिस कॉज देम कंफ्यूज, और अब उन, उनको क्या है, इसके कारण वो क्या होता है, कंफ्यूज हो जाते हैं। They run but in opposite direction, वो भागने की कोशिश करते हैं और अपोजिट डायरेक्शन में भागते हैं। तो होता क्या है कि हिज वाइफ वाज स्वेप्ट, उनकी जो वाइफ है वो उनसे बह जाती है, दूर चली जाती है, बह जाती है मतलब सुनामी में उनसे दूर भी हो जाती है। और जो उनके दो चिल्ड्रंस होते हैं along with her father and brother in law, मतलब जो इनके ससुर होते हैं, मतलब कि इनके वाइफ के जो फादर है उनके साथ एक चाइल्ड चला जाता है और इन, और इनके जो साला होता है मतलब कि उसके साथ, तो दो बच्चे इनके उन, उनके साथ जाते हैं, लेकिन वो दोनों भी क्या होते हैं, बह जाते हैं, ठीक है, फादर इन लॉ के साथ और ब्रदर इन लॉ, ठीक है, उन दोनों के साथ जाते हैं इनके बच्चे, और वो दोनों भी बह जाते हैं सुनामी के अंदर। तो इग्निशियस जो होते हैं उन्होंने अपनी वाइफ, अपने ससुर, अपने साले यानी ब्रदर इन लॉ और अपने दो चाइल्ड को इस सुनामी के अंदर खो दिया। तो ये स्टोरी थी इनकी इग्निशियस की। उसके बाद से देखिए ब्रेव संजीव की स्टोरी को देख लेते हैं एक बार। देखिए ब्रेव संजीव के साथ क्या होता है कि Sanjeev was a policeman, he manage to save himself, उन्होंने अपने आप को बचाया, उन्होंने अपनी वाइफ को बचाया, उन्होंने अपनी बेबी डॉटर को भी बचाया, ठीक है। Then he heard a crisis help, उन्होंने सुनते हैं कि कोई कहता है कि बचाओ बचाओ। जॉन्स वाइफ, वो किसकी वाइफ होती है, जॉन्स वाइफ होती है, गेस्ट हाउस कुक होता है वो एक, ठीक है, बावर्ची होता है, उसकी वाइफ होती है, वो कहती है कि बचाओ बचाओ बचाओ, कोई बचाओ, इस तरीके से, ठीक है। तो संजीव क्या करते हैं, जंप कर देते हैं, वो अपनी ब्रेवरी को दिखाते हैं, एक पुलिसमैन होते हैं, और सेव टू, और उसको क्या करते हैं, वाटर से बचा लेते हैं। But they both were swept away and drown. वो क्या, लेकिन क्या होता है कि वो दोनों ही बचाने के लिए तो जाते हैं उसकी वाइफ को, लेकिन खुद भी बह जाते हैं और वाइफ भी बह जाती है। तो उन्होंने अपने जान को दाव पे लगा दिया था उन, उनको बचाने के लिए दूसरों को, ठीक है। उसके बाद से जो अगली स्टोरी है वो है मेघना की। देखिए मेघना was a thirteen year old, मेघना एक तेरह साल की गर्ल है। She was a swept away along with her parents and seventeen others seventy seven other peoples. वो अपने पेरेंट्स के साथ बह जाती है और सतहत्तर मतलब सेवेंटी और सेवन पीपल और भी बह जाते हैं। शी हेल्ड, वो क्या करती है, एक वुडन का डोर होता है उसको केप्ट कर लेती है, उसके ऊपर बैठ जाती है, फ्लोट करती है और लगभग लगभग दो दिन तक ऐसे ही ट्रैवल करती रहती है डर के मारे। मतलब एक्चुअली ये मरी नहीं है, बस उसके जो ड्रॉर है ना, लकड़ी का कोई टुकड़ा है उसके ऊपर वो बैठ गई है, ठीक है, और वो ट्रैवल करे जा रही है। She was a boss to shore by the wave of the and saved. वो क्या होता है, बच जाती है इसके कारण जो वेव्स होती है उससे अपने आप को बचा लेती है। उसके बाद से जो स्टोरी आती है वो होती है अलमास की। देखिए Almas was a ten years old, Almas कितने टेन ईयर्स ओल्ड के। Then family was a sleeping but her father had wake up. उसके जो फैमिली थी पूरी सोई हुई थी और उसके फादर क्या थे, वेकअप थे, जगे हुए थे। ही सॉ द वाटर, वो देखते हैं कि जो पानी है उसमें receding and after the tremors, और बहुत सारी जो लहरें उठे जा रही हैं, लहरें उठे जा रही हैं, और क्या हो रहा है कि पानी पहले बढ़ा और फिर पीछे की तरफ जाता है। पीछे पहले जब भी सुनामी आती है ना तो पानी जो होता है ना वो पहले पीछे की तरफ जाता है, बैक जाता है, और थोड़ा सा फिर अचानक से देखोगे तो आप वेव्स बहुत सारी आती हैं। तो he knew it come back with the greater force. उसके बाद तो जो लहरें थी दोबारा से बहुत ज़्यादा फोर्स के साथ आती है। He work everyone trying to rush of the safer places. फिर वो क्या सबको कोशिश करते हैं कि उनको अच्छी जो प्लेस पे ले जाया जा सके, मतलब जो बाकी लोग थे उनको ही बचाने की कोशिश करते हैं। As they run his father fall down, Almas father's rush to help him. लेकिन जब भाग रहे होते हैं तो जो वो अलमास होती है वो गिर जाती है, उसके फादर कहते हैं उसको फिर बचाने के लिए जाते हैं, हेल्प करने के लिए। They came a big waves and swept the both away. लेकिन क्या होता है, बाड़ी जो वेव होती है ना बहुत ज़्यादा तेज़ से आ जाती है और वो दोनों ही बाप बेटी बाप बेटे बह जाते हैं, बाप बेटी, ठीक है। Her mothers and aunts were the wash away too and they were swept away the tree were holding. अब क्या होता है देखिए, बेसिकली जो उसकी मदर और बुआ होती है, आंटी वगैरह, वो भी बह जाती हैं, बट जो ये अलमास होती है वो एक वुड को लग, लकड़ी को पकड़ लेती है लंबे से, और उस वुड को कहते हैं Almas was a long to wood floating, और उसके साथ लकड़ी के साथ पकड़ के उसको बहती जाती है। She climbed on to it, और उसके ऊपर चढ़ जाती है। उसके बाद से वो क्या हो जाती है, वो जाती है जैसे कि बेहोश हो जाती है, फेंटिंग मतलब मूर्छित हो जाना, बेहोश टाइप सा हो जाना, ठीक है। और she wake up in hospital in Kamrota, ठीक है। जब वो जगती है तो वो एक हॉस्पिटल में होती है कमरोटा की, ठीक है, और बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड सी होती है वो कि ये क्या हुआ उसके साथ, ठीक है, क्योंकि वो बहुत ही कम एज की होती है। तो ये अलमास की स्टोरी होती है, ठीक। जो सेकंड पार्ट है वो है लेजेंड टिली। देखिए legend Tilly means this is stories from a Thailand. ये स्टोरी कहाँ की है, थाईलैंड की। टिली फैमिली, टिली का हमने कैरेक्टर स्केच भी देखा था, है ना। Tilly family had comes to Thailand, Tilly and from England. England से उनकी फैमिली थाईलैंड में आती है क्रिसमस सेलिब्रेट करने के लिए। It was a December twenty six, वो दिसंबर छब्बीस दिसंबर था, ठीक है, जो date. She was a Standing with her family on a beach, बीच पे अपनी फैमिली के साथ टिली क्या होती है, खड़ी होती है। Tilly and her mother Penny Smith, Penny Smith कौन होती है, उसकी मदर होती है। Both saw the water swelling, swelling the beach. अब वो देखती हैं और इस चीज़ को रियलाइज़ करती हैं, फील करती हैं कि जो पानी है वो पहले बढ़ रहा है देन वो घट रहा है, ठीक है। The beach was a getting smaller and the beach जो है छोटा होता जा रहा है, स्मॉलर एवरी मोमेंट, हर छोटे छोटे मोमेंट में वो देख रही है कि छोटा होता जा रहा है, छोटा जा रहा है। She saw, they saw the sea slowly rise and start to forms. अब वहाँ पे जो सुनामी, अब जैसे कि जो सी है ना, उसके समुंदर के बीच में गोल गोल सी कुछ भौरें उठ रही है, ठीक है, वेव्स हो रही है। Tilly saw the sea making a whirlpools, और गुब्बारे टाइप्स के जो सुनामी में जो होता है उस तरह की चीज़ें हो रही हैं। तो ये इन साइन को देखती हैं, इन लक्षणों को देखने लगती हैं कि ये कैसा हो रहा है। Tilly's mother was not alarmed by this signs, but Tilly mother को, जो टिली की मदर होती है, मम्मा होती है, उन्हें इस, उन्हें सुनामी का कुछ आइडिया नहीं लगता, उन्हें ऐसा नहीं लगता कि ये सुनामी के लक्षण है, ठीक है। फिर क्या होता है, Tilly remembered the video that a geography teachers had shown in the class two, दो हफ्ते पहले जो उसके टिली के जो टीचर होते हैं उन्होंने एक वीडियो दिखाई होती है, उस वीडियो के अंदर बताया जाता है ज्योग्राफी की क्लास में कि सुनामी के क्या लक्षण होते हैं, आप सुनामी को कैसे पहचान सकते हो, ठीक है स्टूडेंट्स। तो आप भी अगर किसी चीज़ को पढ़ते हो तो उसको लाइफ में इम्प्लीमेंट करो। अगर आपको किसी चीज़ की नॉलेज है, लाइक आज सुनामी के बारे में पढ़ रहे हो, तो अगर आपको इन फ्यूचर किसी भी तरह की प्रॉब्लम या डिजास्टर से सामना करना पड़े तो you should take a precautions, जैसे कि चीज़ें बताई जाती है आपकी क्लास में और जो भी है उसके सिम्टम्स होते हैं, तो अपनी लाइफ में एजुकेशन को इम्प्लीमेंट भी करो, ठीक है। तो चलिए चैप्टर की तरफ दोबारा आते हैं। तो क्या हो रहा है कि टिली को जो वीडियो दिखाई गई थी उसकी क्लास टीचर ने दिखाई थी ज्योग्राफी ने, ज्योग्राफी की क्लास में, तो उसको पता लग जाता है कि ये कैसे सिम्टम्स हैं, ये कैसे साइन है, ये तो साइन है सुनामी के। तो she screamed ask her family to go off beaches. अब वो कहती है सभी अपनी फैमिली को और बाकी लोगों को भी कहती है कि ये सुनामी के लक्षण है और सब के सब यहाँ बीच से दूर चले जाओ। वो तो क्या करते हैं फिर वो बीच से दूर जाते हैं, अपनी अपनी जगह को छोड़ देते हैं। The mother did not sense anything travel, बल्कि उसकी मदर जो है वो ज़्यादा फेल्ट नहीं कर पाती, फील नहीं करती। However felt that her daughter must be right, ठीक है। लेकिन फिर उन्हें ऐसा लगता है कि ऐसी फीलिंग आती है उन्हें, गट फीलिंग की शायद ये मेरी बेटी सही कह रही है, और सब क्या करते हैं भागने लगते हैं। Tilly parents took her and her sisters, अपने उसकी बहन को स्विमिंग पूल से निकालते हैं एंड होटल में चले जाते हैं लेकर, ठीक है। टिली की पूरी family. Many other also left the beach with them, उनके साथ ही कई और लोग होते हैं जो बीच को छोड़ देते हैं, ठीक है। Then it was as if entire sea had come after them, और उसके बाद वो देखते हैं कि पूरा सी जो है वो होटल में आ गया, शिफ्ट कर गया पूरे लोग, ठीक है। और उसके बाद से क्या हो रहा था, family took a refuge in the third floor of the hotel, वो होटल के थर्ड फ्लोर पे चले जाते हैं। The building withstood the force of the tuition, और लेकिन जो बिल्डिंग के है ना, बिल्डिंग के ऊपर सुनामी की लहरें आ जाती है, ठीक है। लेकिन फिर भी वो बचे रहते हैं क्योंकि थर्ड फ्लोर पर था। If they stay on the beach they would never seen be dead. मतलब कि अगर मान लीजिए अगर वो बीच पे रहते तो वो क्या हो जाते, मर जाते, एक्सपायर कर जाते, लेकिन वो बच गए बिकॉज की जो टीली है उन्होंने इस चीज़ को फील कर लिया पहले ही और अपने फैमिली के साथ, अपने साथ बाकी लोगों को भी जान को बचाया, ठीक है। द थर्ड स्टोरी क्या है? थर्ड स्टोरी बहुत सिंपल सी चीज़ है कि हम ऐसा कहते हैं कि जो एनिमल्स होते हैं उनके पास सिक्स सेंस होता है, ठीक है, कि कोई भी अगर डिज़ास्टर आता है, कोई भी प्रॉब्लम आती है तो उसको फील कर पाते हैं, ठीक है। तो इसके बेस पे ही है ये third story. The tsunami killed a 1.5 lakh, मतलब कि कम से कम एक सौ डेढ़ लाख लोगों को इन्होंने किल किया, ठीक है, मतलब peoples but only few animals dead. इस सुनामी के अंदर इतने सारे लोग मारे गए थे, लगभग डेढ़ लाख लोग मारे मारे गए थे, मगर एनिमल्स जो मरे थे वो सिर्फ कुछ ही थे। In Yala national park in Sri Lanka six sixty visitors, ठीक है, जो सिक्सटी विजिटर हो गए थे वर वॉश्ड, वो भी क्या चले गए थे, बह गए थे, धुल गए थे, ठीक है। But only two animals dead, सिर्फ दो एनिमल ही वहाँ पे मरे थे श्रीलंका के याला में, ठीक है। In the same park people had observe three elephant run away from the beach an hour before the tsunami. और वो कई लोग उन्होंने देखा होता है पार्क में कि जब क्या होता है सुनामी आने वाली होती है ना, तो जो हाथी थे वो भाग कर आ गए थे एक घंटा पहले ही, उन्हें जैसे कि हाथियों को जैसे पता लग गया हो, है ना, तो जानवर जो होते हैं उनको पहले ही फील हो जाता है किसी किसी प्रॉब्लम्स का, जैसे कि चींटी है उसे पता लग जाता है कि अर्थक्वेक आने वाला है, ठीक है। तो उन्होंने अपने देखा था पार्क में कि कुछ हाथी ऐसे थे जो सुनामी आने से पहले ही एक घंटा पहले ही भाग रहे थे, अपनी जगह को छोड़ रहे थे बीचेस को। उसके बाद क्या होता है, beach a man of a coastal near Galle in Sri Lanka had two dogs. एक, एक जो श्रीलंका था वहाँ पे भी एक कोस्टल एरिया में एक गेल नाम का वो रहता था, इंसान रहता था जिसके पास दो कुत्ते थे। तो जब वो उसे घुमाने ले जाया करता था, लेकिन जो सुनामी वाले दिन क्या था, कुत्तों का मन नहीं था, कुत्ते ने, कुत्तों ने मना कर दिया था अपने मालिक को, हेल गैल को, कि आज हम घूमने नहीं जाएंगे। लेकिन जिसके वजह से देखिए अगर वो घूमने जाते तो वो भी इन सुनामी में डेड कर सकते थे, मर सकते थे, बट वो ना जाने की वजह से उनके डॉगीज़ भी बच गए और वो भी बच गए। तो ये पूरी स्टोरी थी आपकी टी सुनामी की। स्टूडेंट्स, अगर आपको हमारी बनाई गई वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को SBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि और भी कई सारी वीडियोस अपलोड होने वाली है, चाहे वो साइंस हो, मैथ्स हो और इंग्लिश की स्टोरीज़। प्लीज़ तो SBSCRIBE कर लीजिए। And thank you so much dear students, all the best.